नमर्षका करें दोस्तों शर्मा जे की वीडियो में सुवागात है आज के से वीडियो में बथाते हैं कि किस तरीके से हम किसी नमबर के स्क्वार रूट निकाल सकते हैं अगर उस नमबर के एंड में 5 होता हो तो उसको निकालने के लिए सबसे पहले मैं आपको शॉर्टकर तरीका बताऊंगा तो यह शॉर्टकर तरीका है जिसमें लिखा है कि शॉर्टकर ट्रीक तो फाइंड दर स्क्वेर रूट ओफ एनी नमबर एंड विद फाई कि असरी का इंपाइंड दर सुप कि तो इसमें हम दो में एक कर देंगे दो मैं एक करक्रने के बाद बें जाएगा तीन अब्तिन को दो से हम multiply कर देंगे तो बन जागा 6, number आयागा 625, दूसरा example लेते है 105 का, end का number है 5, 5 का square करेंगे 25, 10 में 1 add कर देंगे 10 रे 11, 11 में 10 गुणा कर देंगे, बन जागा 110, तो number बन जागा 110, 25, 35, तेसरा number आता है, 65, 65 का example लेते है, 65 का end में 5, उसका end वाले number का, 5 का square कर देंगे 25, 25, तो जो पहला number है 6, उसमें हम 1 add कर देंगे, 6 प्लस 1, 7, और 6 में 1 add करने के बाद, जो पहले ένα number है, इसको सांग से multiply कर देंगे, पहले वाला जो नमबर है उसको हम साथ से मल्टिप्लाइ कर देंगे तो चैस गुना साथ 22, डपर हो गया 42, 25, फिर आता है 305, अलास का नमबर है 5, 5 के स्क्वेर करेंगे 25, 30 के एक एड कर देंगे 31, 31 को 30 से मल्टिप्लाइ कर देंगे, तो बन जाएगा 930, तो टोटल नमबर बन जाएगा हमारा 935, यह थे कुछ एक्जाम्पल शॉटकर तरिक किस तरीक से शॉटकर तरिक हम लगाएंगे, किसी भी नमबर को के स्क्वेर रूट को निकालने में, अगर उस नमबर के एड में पांच आ रहा हो, आने वाले वीडियो को में बता हूँ कि दूसरी नमबर में किस तरीके से शॉटकर तरिक अपनाएंगे यह वाला, अगर उस नमबर में पांच है कोई और नमबर हो, कोई भी नमबर हो, अगर उस नमबर में, तो वह वीडियो बनेगे अधर नमबर में, और बताइए वीडियो कैसो लगा, अच्छा लागा हो तो सब्सक्राइब, लाइफ और शेयर करें, और कम्मेंड बॉक्स में उपने कमेंड पेज़ करें, और आने वाली वीडियो के लिए जो रैड बटम होगा, उसमें आप बैल आइकन पे जाकर क्लिक करें, ताकि जो आने वाला वीडियो है, वो आपको नोटिफाई हो सके, अब करेंगे, अब कर दोस्तों, शर्मा जी की वीडियो में सुवागात है, आज किस वीडियो में बताते हैं कि किस तरीके से हम किसी नंबर के स्क्वेर रूट निकाल सकते हैं, अगर उस नंबर के एंड में 5 होता हो, तो उसको निकालने के लिए सबसे पहले मैं आपको शोटकर तरीका तो यह शोटकर तरीका है, जिसमें लिखा है कि शोटकर तरीक टु फाइंड था स्क्वेर रूट अफ एनी नंबर एंड विद पाई तो सबसमें हम जैसे एक्साम्पल लेते हैं 25 का नमबर आयागा 625, दूसरा एक्जम्पल लेते है 105 का, एंड का नमबर है 5, 5 का स्क्वैर करेंगे 25, 10 में 1 एक एड कर देंगे 10 में 11, 11 में 10 गुणा कर देंगे, बन जागा 110, तो नमबर बन जागा 110 पच्चिस, तीसरा नमबर आता है 65, 65 का एक्जम्पल लेते हैं, 65 का जो एंड में नमबर है 5, उसका हम एंड वाले नमबर का 5 का स्क्वैर कर देंगे 25, 25, और जो पहला नमबर है 6, उसमें हम एक एड कर देंगे 6, पने से 7,